समस्कार the great indian till.com में आपका सौगत है। आज हम तिल वटा बनाएंगे। तिल वटा बनाने के लिए यह आदा कप सफेग तील लिया है। या फिर इसे आप तील की चट्नी भी कह सकते हैं। यह आदा कप सफेग तील लिया है। आदा कप नारियल लिया है। और तीन से चार हरी मशिले। सबसे पहले इस तील को मैंने पानी में भीगो के रखा था। 15-20 मिन तर फिर इसे अच्छी तरह से धोल लिया है। क्योंकि तो बहुत गंड़ी रहती है तो धोना पड़ता पहले। धोने के बाद इस तरह से इस्टमाद करेंगे। तो नारेल को पेस्ट बनाएंगे बढ़े। अलैंतो नारेल कुछ टावल देंगे। अब इसका पेस्ट बनाएंगे। अब हमारेल नारेल पीस गया है अब हम इसमें ठिल दालेंगे एफ नहीं है? यहारे मोची मेदने वां सादनो साना मत अविसका पेष्ड़न हमारा पेश तयार हो गया है इसमें मैंने करीब आधा कब पाड़ी डाला है आप चाहरा या कम कसका में टेस्ट के साथ हमारा तील बाटा या सफेग तील की चटी तयार है इसे गर्मा गरम चावर के साथ परोसे अगर आपको हमारी रेशिपी पसंद आई है तो हमारे वीडियो को जाइब सब्सक्राइब और कमेंट कीजिए धन्यवाद